2016 में एक इटालियन मूवी आई थी the perfect strangers करके। वो मूवी वहाँ इतनी चली कि उसको भाई 16 बार रीमेक किया जा चुका है और उसी का एक ऑफिशियल हिंदी रीमेक हुआ है KHEL KHELMein. अब इस मूवी को देखने से पहले मैंने सोचा कि ओरिजिनल भी एक्सपीरियंस कर लूं कि कैसा है। तो हाँ, पाँच छः दिन पहले मैंने ओरिजिनल मूवी भी देख ली थी और वो मूवी देखने के बाद मैं डाउट में था कि इंडियन ऑडियंस के लिए ये लोग क्या इसको अडेप्ट कर पाएंगे, क्योंकि भाई वहाँ जिस तरह का थीम था, जिस तरह के टॉपिक थे, वो शायद सबको समझ में नहीं आए और शायद इंडियन ऑडियंस के बीच में ना चले। तो हाँ, आज KHEL KHELMein देखने के बाद मेरे दो पॉइंट ऑफ व्यू हैं। एक तो ये कि अडेप्टेशन के अकॉर्डिंग ये मूवी बहुत ही ज्यादा अच्छी है, मतलब बहुत ही अच्छे से ऑनेस्टली अडेप्ट किया गया है। लगभग 95% जो मूवी है वो ओरिजिनल से सिमिलर है, लेकिन हाँ उसमें देसी तड़का दिया गया है। ओरिजिनल में इतनी कॉमेडी, इतना ह्यूमर नहीं था, वो यहाँ ऐड किया गया है। ओरिजिनल में कैरेक्टर में उतने डेप्थ्स नहीं थे, मतलब बैक स्टोरी पे उतना फोकस नहीं किया गया था जितना इस मूवी में किया गया। लेकिन ऑन the other hand इस मूवी की ऑडियंस जो होने वाली है वो थोड़ी अलग और मे बी कंफ्यूज्ड होने वाली है। शायद ये मूवी सबके लिए नहीं है। चलो डिटेल में थोड़ा बात करते हैं और पर्सनली मैं अपना ओपिनियन दूं तो मुझे ओरिजिनल से ये मूवी ज़्यादा बेटर लगी। मतलब ओरिजिनल जो है वो पूरा एक लोकेशन पे ही स्टार्ट होता है और एक लोकेशन पे ही एंड हो जाता है। एक ही डाइनिंग टेबल पे पूरी की पूरी स्टोरी होती है। लेकिन यहाँ थोड़े लोकेशंस चेंज किए जाते हैं, थोड़े सिचुएशन चेंज किए जाते हैं, थोड़े माहौल को बदला जाता है। हाँ, मूवी की जो स्टोरी है वो बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, लेकिन फन आता है सिचुएशन में, क्योंकि ऐसे ऐसे अनप्रेडिक्टेबल सिचुएशन बनते हैं कि भाई आपको इंटरेस्ट आने लगता है। आपको ऐसा फील होता है कि आप उन लोगों के बीच में बैठकर एक गेम खेल रहे हो। अगर तुमने ट्रेलर नहीं देखा है तो शॉर्ट में बताता हूँ कि बेसिक स्टोरी क्या है कि भाई कुछ कपल्स हैं, साथ में लंच कर रहे हैं, डिनर कर रहे हैं और यहीं पर एक गेम स्टार्ट होता है जिसमें सारे कपल्स को अपने फोन सामने रखने होते हैं और जितने भी मैसेज, कॉल्स ये सब आते हैं पब्लिकली रिसीव करना होता है। बेसिकली यहाँ पे कोई भी प्राइवेसी नहीं होती है और आप लोग समझ ही सकते हो कि भाई किसी के फ़ोन से उसके बारे में कितने सारे डिटेल्स निकाले जा सकते हैं। तो बस यहीं से कई सारे इंटरेस्टिंग सिचुएशंस बनने लगते हैं जो कि मूवी में इंटरेस्ट बनाए रखता है। मेरे लिए प्लस पॉइंट था इस मूवी का कॉमेडी, मतलब ह्यूमर जो है मूवी का वो बहुत ही अच्छा है, स्पेशली अक्षय कुमार के वन लाइनर्स। तो हाँ, वो एक प्लस पॉइंट है जो कि ओरिजिनल में मिसिंग था। ओरिजिनल आपको इतना हंसाती नहीं है। तो हाँ, मूवी में एक अनइंटेंशनल सिचुएशनल कॉमेडी का टच है जो कि ऑडियंस को अपने साथ बांधे रखता है और हंसाते रहता है। लेकिन हाँ, जो बॉलीवुड में होता है भाई, गाने ऐड किए गए हैं बीच में जो कि मूवी का रन टाइम भी बढ़ा देते हैं और प्लॉट में ऐसा कुछ मेजर ऐड भी नहीं करते। तो हाँ, अगर मूवी में गाने नहीं होते तो ये मूवी और ज्यादा बेटर होती। और इसके ऊपर से मूवी जो फर्स्ट हाफ में है बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगती है, बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है, लेकिन सेकंड हाफ में कह सकते हो कि ये थोड़ा सा मोनोटोनस हो जाता है। भाई आपको पता चल जाता है कि ये जितने भी कैरेक्टर्स हैं ये कुछ ऊट पटांग हरकतें करेंगे अपने पर्सनल लाइफ में, कुछ कर ही रहे हैं। तो उससे होता है ना कि एक ही मोमेंट बार बार रिपीट होने की फीलिंग आने लगती है। कई सारे मोमेंट को सेकंड हाफ में स्पेशली बहुत ज़्यादा खींचा गया है, जो कि मुझे अननेसेसरी फील हुआ। उसको थोड़ा कॉम्पैक्ट करके छोटे में प्रेजेंट किया जाता तो और ज़्यादा बेटर होता। लेकिन सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग था मूवी की एंडिंग। मूवी की एंडिंग को बहुत ही लंबा खींच दिया गया है, जो कि मुझे अननेसेसरी फील हुआ। लेकिन अगर इन सब बातों को साइड पर रख दें और अगर ऑडियंस वाली बात पर आए, जो मैंने अपना सेकंड पॉइंट बोला था कि कैसी ऑडियंस है जो कि इस मूवी से कनेक्ट कर पाएगी, तो हाँ, humour wise, comedy wise, Akshay Kumar के जोक वाइज तो सारे के सारे ऑडियंस कनेक्ट कर पाएंगे। लेकिन जिस तरह के कैरेक्टर्स यहाँ प्रेजेंट किए गए हैं, वो कहते हैं ना कि वो थोड़ा पोश एरिया वाले जो ऑडियंस होते हैं उन तक ही लिमिटेड रहती है, क्योंकि ऐसे situations normal middle class family में आना बहुत ही कम ही चांस है। मतलब आपको मूवी देख के पता चलेगा कि ये जो कपल्स हैं सारे वो थोड़ा कॉफी विद करण टाइप के हैं। वो होता है ना कि high class, high earning, high income group वाले, उस टाइप के कपल्स को यहाँ दिखाया गया है। और उनकी जो सिचुएशंस होती है, उनका जो बिहेवियर होता है, उससे शायद नॉर्मल या फिर मास ऑडियंस जो होती है वो कनेक्ट ना कर पाए। ओवरऑल मैं पूरी मूवी के लिए बोलूंगा कि ये मूवी बहुत ही अच्छा अडेप्टेशन है। ओरिजिनल से मुझको बेटर लगी, एंटरटेनिंग लगी, लेकिन वही ये जो मूवी है वो सारे ऑडियंस को, सारी मास ऑडियंस को अपने तरफ खींचने में सक्सेसफुल नहीं है। मूवी का जो ह्यूमर है वो मेरे लिए पर्सनली प्लस पॉइंट रहा, मैंने वो बहुत एंजॉय किया। मूवी कहीं से भी बोरिंग नहीं होती है। हाँ, एंडिंग थोड़ा स्ट्रेस्ड फील जरूर होता है। Overall a good watch. फिर भी आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। मैं आपको मिलता हूँ फिर से किसी और रिव्यू के साथ। टिल then, be desi, be nerd.